Hello everyone, I am SAMIUL ISLAM. Today in this video I am going to discuss leptons. इससे पहले वाले वीडियो में मैंने Elementary Particles के बारे में बात किया था, Elementary Particles का क्लासिफिकेशन भी बताया था। किसी ने अगर वीडियो नहीं देखा है तो आप जाके देख सकते हो और वीडियो का लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। तो पहले जो है Leptons के बारे में बात कर लेते हैं। Leptons में जैसे कि मैंने इससे पहले वाले वीडियो में बताया था कि Leptons में पार्टिकल कितने होते हैं, छः होते हैं। कौन कौन से particle? Electron, electron neutrino, muon, muon neutrino, tauon, tau neutrino. ठीक है, तो जैसे कि छह पार्टिकल है, इनके हम लोग जो है डिस्कस करेंगे चार्ज के बारे में, मास के बारे में, स्पिन के बारे में, इंट्रिंसिक पैरिटी के बारे में, लेप्टॉन नंबर के बारे में, electron lepton number, muon lepton number, tau lepton number, life time और एंटी पार्टिकल्स के बारे में। ठीक है, तो पहले जो है आप यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रॉन के बारे में। ठीक है, चार्ज क्या है, यहाँ पे देखिए इलेक्ट्रॉन का ऊपर जो है माइनस साइन एक लगा हुआ है, यानी चार्ज जो है इसका माइनस वन है। ठीक है, मास जो है इलेक्ट्रॉन का वो है zero point five one one M E V. ठीक है, स्पिन जो है Leptons जो है सारे ही हैं स्पिन हाफ पार्टिकल्स यानी फर्मियंस है। तो आ, आ, ये जो स्पिन है, स्पिन है half. Intrinsic parity for leptons है, सारे Leptons के लिए इंट्रिंसिक पैरिटी प्लस वन होता है। लेप्टॉन नंबर सारे लेप्टॉन के लिए लेप्टॉन नंबर वन है। अच्छा, lepton electronic lepton number electron के लिए वन है। ठीक है, और म्यूओनिक लेप्टॉन नंबर इलेक्ट्रॉन के लिए ज़ीरो है और टाओनिक लेप्टॉन नंबर इलेक्ट्रॉन के लिए ज़ीरो है। और life time of this particle electron is stable. Okay, this is this particle is stable and electron का जो एंटी पार्टिकल है वो पॉजिट्रॉन है। ठीक है, यानी ई प्लस। ओके, ये हो गया इलेक्ट्रॉन के बारे में। अब जो है हम लोग बात करेंगे इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो के बारे में। तो इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो पार्टिकल यहाँ पे आप देखिए, चार्ज जो है न्यूट्रिनो का चार्ज जो होता है ज़ीरो होता है। ठीक है, न्यूट्रिनो का चार्ज ज़ीरो होता है, वो इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो हो या म्यूऑन न्यूट्रिनो हो या टाउन न्यूट्रिनो हो, चार्ज जो है ज़ीरो होता है। मास देखिए, मास है लेस देन टू इलेक्ट्रॉन वोल्ट। ठीक है, बहुत ही कम मास का होता है, बहुत ही कम मास का होता है ये न्यूट्रिनो, सारे न्यूट्रिनो ही कम मास के होते हैं। अच्छा, स्पिन हाफ है, सारे लेप्टॉन जो है स्पिन हाफ है, सारे लेप्टॉन का इंट्रिंसिक पैरिटी है plus one. Lepton number for electron, lepton number for Electron neutrino that is one. किंतु क्यों वन है? क्योंकि सारे जो है लेप्टॉन है, इसीलिए लेप्टॉन नंबर वन है। इलेक्ट्रॉनिक लेप्टॉन नंबर, क्योंकि इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो है इसी वजह से इलेक्ट्रॉनिक लेप्टॉन नंबर जो है वन है। बाकी muonic lepton number, tauonic lepton number दोनों ज़ीरो है इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो के लिए। और इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो का लाइफ टाइम भी जो है कि स्टेबल है, ये स्टेबल पार्टिकल है। Leptons जो है सारे लगभग स्टेबल पार्टिकल है। अच्छा, और इस एंटी पार्टिकल्स क्या है? न्यू ई बार, ये है एंटी पार्टिकल्स इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो का, ठीक है। अब तीसरे पार्टिकल के बारे में बात करेंगे जो है कि म्यूऑन। म्यूऑन के बारे में बात करेंगे। म्यूऑन का चार्ज क्या है? म्यू माइनस है, यानी चार्ज हो गया माइनस वन। इसका मास कितना है? One zero five point seven M E V. Spin क्या है? स्पिन हाफ, क्योंकि सारे लेप्टॉन जो है फर्मियन है, ठीक है। इस इंट्रिंसिक पैरिटी क्या है? प्लस वन। सारे लेप्टॉन का इंट्रिंसिक पैरिटी जो है प्लस वन होता है। अच्छा, एंटी पार्टिकल्स के बारे में क्या होता है वो मैं बाद में ब-, मैं बता रहा हूँ आपको। तो lepton number for muonic, muon that is one. Electron lepton number L E zero होता है, अ, और एल म्यू जो होता है म्यूऑन के लिए वन होता है, और टाउन के लिए L tau that is, sorry L tau for muon that is zero. और इसका जो है लाइफ टाइम जो होता है लगभग ten to the power minus six के सिक्स सेकेंड के बराबर होता है। और जो म्यू माइनस का एंटी पार्टिकल है वो है म्यू प्लस। ओके, अब जो है बात करेंगे हम लोग वो है म्यूऑन न्यूट्रिनो के बारे में। तो म्यूऑन न्यूट्रिनो, न्यूट्रिनो का चार्ज जो होता है ज़ीरो होता है, यहाँ पे ज़ीरो देखिए, और यहाँ पे मास जो है zero point one nine M E V से लेस देन इसका मास है। और आ, इसका जो स्पिन है वो है स्पिन हाफ। ओके, और इंट्रिंसिक पैरिटी जो है वो प्लस वन है, क्योंकि सारे लेप्टॉन का इंट्रिंसिक पैरिटी प्लस वन होता है। Intrinsic parity minus one to the power L, इसके बारे में बात करेंगे हम लोग बाद में। तो जो है कि lepton number for muon neutrino that is one, lepton electronic lepton number zero, muonic lepton number one, tauonic lepton number zero. और ये एक स्टेबल पार्टिकल है और इसका जो है एंटी पार्टिकल है न्यू म्यू बार है, ठीक है। अच्छा, आगे देखिए, आगे यहाँ पे देखिए ये चौथा पार्टिकल जो है वो पांचवा पार्टिकल जो है वो है टाउ, टाउ माइनस।
टाउ माइनस का चार्ज जो है माइनस वन है और ये जो है इसका मास जो है सेवनटीन सेवेंटी सेवन एम है, ठीक है। और जो इसका स्पिन है वो स्पिन हाफ, सारे इलेक्ट्रॉन फर्मियंस है, स्पिन हाफ पार्टिकल है, इंट्रिंसिक पैरिटी प्लस वन, इसका लेप्टॉन नंबर जो है वो है one, mu electronic lepton number zero, muonic lepton number zero, tauonic lepton number one है और इसका लाइफ टाइम जो है लगभग ten to the power minus thirteen second है और इसका एंटी पार्टिकल जो होता है वो होता है टाउ प्लस। आगे हम लोग देखेंगे वो है टाउ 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 न्यूट्रिनो, ठीक है। तो न्यूट्रिनो का charge zero, less than eighteen M E V, इसका मास जो होता है लेस देन एटीन MeV, स्पिन जो है स्पिन हाफ है और इसका आ, आ, जो इंट्रिंसिक पैरिटी है वो है प्लस वन, इसका लेप्टॉन नंबर जो है वो है one, electronic lepton number zero, muonic lepton number zero, tauonic lepton number one. और ये एक स्टेबल पार्टिकल है और इसका जो एंटी पार्टिकल है वो है टाउ न्यूट्रिनो बार। तो ठीक है, यहाँ पे हमने जो है डिस्कस किया ये छह पार्टिकल के बारे में। ये चीज़ आपको ज़रूर याद रखना है, चार्ज के बारे में तो ज़रूर याद रखिए, पार्टिकल याद रखिए, चार्ज याद रखिए, ये मास, इलेक्ट्रॉन का मास, ये मास भी लगभग आप याद रख सकते, पूरा टेबल है याद रखिए। और इलेक्ट्रॉन के स्पिन याद रखना मुश्किल नहीं है, क्योंकि आप एक चीज़ याद रखिए कि हर लेप्टॉन का स्पिन जो होता है हाफ होता है, इंट्रिंसिक पैरिटी जो होता है प्लस वन होता है लेप्टॉन का, और लेप्टॉन नंबर सारे लेप्टॉन के लिए वन है, और बाकी जितने भी पार्टिकल्स हैं, Mesons है, Baryons है, इसके लिए लेप्टॉन नंबर ज़ीरो होता है, सिर्फ लेप्टॉन के लिए लेप्टॉन नंबर वन होता है, ठीक है। लेप्टॉन के एंटी पार्टिकल्स के लिए लेप्टॉन नंबर माइनस वन होगा, एंटी पार्टिकल्स के लिए लेप्टॉन नंबर माइनस वन होगा, ठीक है। और यहाँ पे तो electronic lepton number, muonic lepton number, tauonic lepton number, ये आप देख सकते हैं। एक बार देखेंगे, गौर करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि इलेक्ट्रॉनिक लेप्टॉन नंबर किसके किस किस के लिए वन है, म्यूओनिक लेप्टॉन नंबर किस किस के लिए वन है और टाउनिक लेप्टॉन नंबर किस किस के लिए वन है। ज़्यादातर पार्टिकल जो है Leptons वो स्टेबल पार्टिकल्स हैं, और यहाँ पे मैंने यहाँ पे एंटी पार्टिकल्स के बारे में बात किया। ये सारे चीज़ आप कोशिश कीजिए सारा चीज़ आप याद रखने की, क्योंकि याद रखेंगे तो आपका सवाल निकलेगा, ठीक है, कर पाएंगे आप सवाल। अभी जो है बात कर लेते हैं, ये जो है लाइटर मास पार्टिकल है, लेप्टॉन जो है लाइटर मास पार्टिकल है। इसका मास, मास ऑफ लेप्टॉन जो होता है लेस देन 135 MeV होता है, exceptional tau minus. Tau minus का मास जो होता है 1777 MeV होता है, ठीक है। तो टाउ जो है वो बाद में डिस्कवर हुआ था, लेकिन ये Leptons जो है, Leptons यहाँ पे इंटरेक्शन क्या शो करता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक और वीक इंटरेक्शन ये फील करता है, तो स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन फील नहीं करता। टाउ माइनस जो है वीक इंटरेक्शन फील करता है, स्ट्रॉन्ग इंटरेक्शन फील नहीं करता, इस वजह से टाउ माइनस को लेप्टॉन में हमने रखा है, ठीक है। अब जो है कि lepton number for all leptons यहाँ पे देखिए दैट इज प्लस वन, ठीक है। और फॉर एंटी Leptons और एंटी Leptons और एंटी पार्टिकल्स ऑफ Leptons ये हो जाएगा माइनस वन, ठीक है। फर्स्ट जनरेशन ऑफ लेप्टॉन क्या है, इलेक्ट्रॉन और इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो, ये फर्स्ट जनरेशन लेप्टॉन है। फर्स्ट जनरेशन लेप्टॉन के लिए electronic lepton number that is one. Second generation lepton क्या है, म्यू माइनस और इलेक्ट्रो म्यू म्यू न्यूट्रिनो, और म्यूओनिक लेप्टॉन नंबर क्या है, uh, इनके लिए वन है। थर्ड जनरेशन लेप्टॉन क्या है, टाउ माइनस और टाउ न्यूट्रिनो, तो टाउनिक लेप्टॉन नंबर इनके लिए जो है वन है। इंटरेक्शन के बारे में बात किया। अब एंटी पार्टिकल्स में क्या क्या चीज़ यहाँ पे आपको ध्यान रखना पड़ेगा। एंटी पार्टिकल्स में मास जो होता है सेम होता है, स्पिन जो होता है सेम होता है, लाइफ टाइम सेम होता है, ठीक है। यानी ई प्लस का मास और ई माइनस का मास सेम होगा, म्यू प्लस का मास म्यू माइनस का मास सेम होगा, ठीक है। लेकिन क्या क्या डिफरेंट होता है एंटी पार्टिकल और पार्टिकल डिफरेंट, यानी सेम रहेगा सिर्फ चार्ज अलग होगा, ठीक है, सेम रहेगा लेकिन चार्ज जो यानी चार्ज यानी सामने जो है माइनस साइन आ जाएगा, ठीक है। यानी चार्ज जो रहेगा, अगर इलेक्ट्रॉन का चार्ज माइनस वन है तो इलेक्ट्रॉन ई प्लस का चार्ज क्या हो जाएगा, ई प्लस का चार्ज हो जाएगा minus of minus one that is plus one हो जाएगा, ठीक है। यानी ऑपोजिट साइन होगा, जो रहेगा प्लस होगा तो माइनस होगा, माइनस होगा तो प्लस हो जाएगा। Intrinsic parity for anti leptons, सारे एंटी पार्टिकल्स Leptons के सारे एंटी पार्टिकल्स के लिए इंट्रिंसिक पैरिटी माइनस वन होगा। लेप्टॉन नंबर सारे एंटी पार्टिकल्स के लिए माइनस वन होगा, ठीक है। तो anti intrinsic parity for leptons यहाँ पे प्लस वन मैंने और एक बार और लिख दिया है, तो ठीक है। तो इस वीडियो में यही तक, और आने वाले वीडियो में इसी तरीके से हम लोग Mesons के बारे में बात करेंगे, Baryons के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इस वीडियो में आपको कुछ समझ में नहीं आया होगा तो प्लीज़ आप कमेंट कीजिए, और वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ, और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, और नोटिफिकेशन बेल आइकन ज़रूर दबाएं। Thank you.